मदर नहीं फादर को मार डाला था पर इसके पीछे बहुत सारे राज दफन है बाप और बेटी की रिलेशनशीब ये बहुत ही अजीव सी थी गर में जो भी हो रहा था इस सबसे ब्रदर बहुत जादा डिस्टब हो जाता है पैरलल में उसका भी अपनी नेवर के साथ अफेर चल रहा है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको इसी थीम पर बेस्ट बैक रोड़ से 2018 के एक होल्यूड मूवी एक्सप्रेंट करने वाला हूं इस मूवी में आने वाले ट्विस्ट आपको दंक करकर रहेंगे तो अन तक इस वीडियो को जरू देखेगा अगर आपको वीडिय तो इस सारी situation को as a accident भी दिखा सकते थे अब इसके बाद flashback में जो भी हुआ था इस सारी चीज़ों के बार में हमें पता चलेगा flashback में हम देखते हैं कि हारली अपनी तीन सिस्टर के साथ अकेला रहता था उसकी मदर ने उसके फादर का murder कर दिया था और इस इलजाम में वो सजा काट रही थी हारली की तीन सिस्टर में से सबसे बड़ी सिस्टर थी जिसका नाम थाmber एक छोड़ी जिसका नाम था misty है हारली आज घरा कर देखता है तो ember जोडी का ख्यायल नहीं रख रही है इसके बारे में हारली ने misty से भूचा तुम इसे कहती कि आज Amber की डेट है तो इस वज़े से वो जोडी का ख्याल नहीं रखेगी रात में Harley को काम करना पड़ता है तो जोडी सेफ है यह उसके लिए बहुत ही इंपोर्टन था Amber का इस तरीके से डेट पर जाना यह उसे अच्छा नहीं लगता क्योंकि Amber seriously डेट नहीं करती जो भी उसके पार्टनर्स होते हैं उनके साथ वो कभी भी serious नहीं होती Harley Amber को confront करने के लिए क्या Amber उसे एती है मेरे एक life है तुम्हें सिर्फ काम करना पड़ता है इस वज़े से तुम जेलस हो तुम्हें कोई भी लड़की भी नहीं मिलती Harley को इस बात से बहुत बुरा लगता है वो बेचारा बहुत मेहनत करता था वो अपनी sisters का अच्छे से खैल रगता था वो कितना भी ठका हुआ हो फिर भी जोडी से बहुत अच्छी तरीके से बात करता है रात में हम हारली को एक सूपर शॉप में काम करता देखते है वो आपर उसने अपने एक नेबर को नोटिस किया जिसका नाम था कैली कैली की डॉटर और जोडी ये दूनों अच्छी फ्रेंड्स थी इसी वज़े से हारली कैली को जानता था हारली कैली को देख रहा था तो कैली ने भी ये बात नोटिस की तो उसके पास आकर उसे बात करती है कैली करती कि मेरी डॉटर को जोडी की याद आ रही थी एक रात उसे डिनर के लिए हमारे हार रुकना चाहिए हारली भी इस बात के लिए मान जाता है रात में वो सोया हुआ था तब उसे एमबर और उसके बॉइफ्रेंड की आवा जाने लगके हारली देखता है तो वो इंटिमेट हो रहे थे उसने गन निकाली और बाहर जाकर वो हवा में शूट करता है यह देखकर एमबर के साथ जो लड़का था वो डर गया और वहां से भाग जाता है एमबर जो इसकाउच पर थी उसे हारली ने निकालकर डारेक्ली जला दिया एमबर इस बात से बहुत ज़्याद गुसा हो गई थी अगले दिन हम देखते हैं हारली जोडी के साथ अपनी मदर को देखने के लिए जा रहा था मदर को सजा होने के पाथ यह फर्स टाइम उसे मिलने के लिए जा रहे है जोडी बहुत ही छोटी है पर फिर भी एमबर जीस तरीके से अपनी लाइफ जीती है इसे देखकर वो वरी कर दिया हारले ने कहा कि उसे कुछ भे नहीं होगा घर की सारी जिमेदारिया हारले की उपर आने के बाद इस बोज में वो दब चुका था उसे घर की नॉर्मल चीज़े भी पता नहीं थी वो अपनी मदर से बुझता है कि लाइट बल्ब कहा है इस इंसरन की वज़े से अब वो अपनी मदर से नहीं मिल पाएगा कोड ने उसे मैंटरेटरी थेरेपी में भेजा था जहाब उसे साइकोलाजिस से बात करनी पड़ती है हारली अपनी प्रावल्मस बताता है तो साइकोलाजिस ने कहा इस जोड़ी का ख्याल रखने के लिए तो हमने रिलेडूस को पूछ सकते हो हारली ने कहा ये फादर के हाँ कोई भी रिलेडूस हमसे संबन नहीं रखते और फादर के हाँ के अंकल माइक ये उनसे मिलने के लिए कभी-कभी आया करते है पर उसे पता नहीं कि क्या उन्हें हेल्प कर भी सकते है तेरविस ने पुछा कि तुम अपनी सिस्टर्स के लिए इतने वरीड क्यों होते हो हारली कहता है कि वो प्रेइकनेंट हो सकती है और ये बहुत ही बुरा होगा तेरविस ने पुछा कि अगर तुमने किसी लड़की को प्रेइकनेंट किया तो तुम क्या करोगे हारली कहता है as a responsibility में उसे शादी करूँगा अगर उसे प्यार भी नहीं करता फिर भी पूरी लाइफ तक उसके साथ रहने के लिए रेडी था पर उसका मानना था अगर वो किसी लड़की के साथ होगा तो उससे हमेशा बहुत प्यार करेगा इसके बाद नेक सीन में हम लिखते है कैली के डाटर के साथ खेलने के लिए जोड़ी आई हुई थी हारली उसे पिक अप करने के लिए आया कैली से बात करता है तो कैली ने उसे डिनर के लिए इन्वाइट किया डिनर के वक्त कैली ने कहा कि जोड़ी को आज का डिनर बहुत अच्छा लगा था हारली नोटिस करता है कि जो रेसिपी वो बनाता है यह जोड़ी को अच्छी नहीं लगती है तो कैली ने उसे रेसिपीज की बुक देनी का प्रॉमिस किया यह दोनों बाते करने लग गए थे तो कैली हारली की इंडरेस के बारे में जान लेती है कैली को आर्ड में इंडरेस था और हारली को भी कुछ पेंडेस के बारों पता था वो वह था है कि एक Hello करा दिए यह बहुत ही important है इस बात से कैली ने agree किया इन दोनों के पेंडेस को लेकर चौईस बहुत ही सेम थे रात में खर पर आने के बाद एमबर हरली से बात करती है उसे अपनी कार ट्राइव करने के लिए लाइसेंस की जरूरत थी पर इसके लिए thousand dollars लगने वाले थे हरली इसके लिए मना करता है क्योंकि उसके बास इतने पैसे नहीं है एमबर बुचती कि दुमारे पास पैसे क्यों नहीं होते डाड तो सब कुछ सही से कर लेते थे हरली कहता है को कंस्ट्रक्शन में थे मझे वहाँ पर जॉब नहीं मिलता स्लोली स्लोली सब कुछ ट्राय कर रहा है एमबर सब चीजों पर गुस्ता होकर वहाँ से चली जाती है एक दिन कैली ने हरली को रेसिपीज और पेंटिंग की बुग किफ्ट की जो हरली को बहुत अच्छी लगती है एक दिन काम करते हैं कैली फिर से उसे मिली पुछते हैं तो मैं पेंटिंग के बारे में क्या लगा था हरली करता है कि एडम और इव की वो पेंटिंग बहुत ही एकुरेट थी एडम जंगल में सारी चीज़े फिगर आउट करने का ट्राय कर रहा था और यू जो है उसमें एड़्जेस करने का ट्राइ कर रही थी ये हारली का उब्जर्वेशन कैली को अच्छा लगता है नेकसिन में हम देखते है हारली की अंकल माईक उसे मिलने के लिए आयो हुए थे वो ने घर में थोड़ी थोड़ी हेल्प करते रहते है उनका बेटा अब यूनिरसिटी में है जिस पर वो बहुत ही प्राउड थे उसके सारे फोटो उसने हारली और एमबर को दिखा है ये दोनों उस पर जलते थे तो उसका मज़ा खुड़ा दे ये बात अंकल माईक को अच्छे नहीं लगती और वहां से हो चले ही है आज इवी नहीं में हारली बहुत ही सुकुन से है अपने यार्ड में सोक गया था जब उसकी नीन खुली तो बहुत ही जादा डिस्टब हो जाता है फिर तो उसे पैनिक अटाग आने लग गया था वो भागते वागते कैली की घर तक पहुँझ गया कैली बाहर आई और से शान्त करने की कोशिश करती है वो भागते वागते जंगल तक पहुझ गया था कैली उसके पीछे बीचे गई तो डारिकली उसके साथ वो इंटिमेट हो जाता है कैली भी उससे कमफर्ट करना चाती थी तो कुछ भी बात बोलती नहीं सुबा उने पर कैली उसके साथ नहीं थी वो जब घर पर आया तो मिस्टी एक गन से शिकार कर रही थी ये देखकर उस पर बहुत गुस्सा हो जाता है कहता है कि तुम्हारी उमर नहीं है मिस्टी को ऐसा नहीं लगता मिस्टी अपने आपको अभी से बहुत बड़ा मानती है गर के बाहर हार्ली ने जोडी को देखा उसके हाथ में खुन से लदपद एक टीशर्ट था इतनी छोटी लड़की को हार्ली इसके बारे में जादा क्वेशन नहीं पूछ सकता था आज राद हार्ली के स्टोर पर केली फिर से अपने बच्चों को लेकर शॉपिंग करने के लिए आई वो दिन बार काम करकर बहुत ठक जाती थी और शॉपिंग करने उसे अच्छा लगता था कल राद जो भी हुआ इसके बारे में बात करता है कैली को समझ में निया रहा था कि जो भी हुआ यह सही हुआ यह गलत वो हर्ली से गयती कि मेरे दो कीडस है मेरा हस्वण नहीं हर्ली गयता है मैं हमेशा तुमारे बारे में सोचता रहता हूँ उसे उसके साथ अच्छा लगता है ये सब सुनकर कैली ने अगले दिन अपने घर पर उसे इन्वाइट कर लिया वैसे वे उसका हजबन कुछ दिनों के लिए आउट आफ टाउन था राद में दोनों मिले पर कैली ने हारली से पूछा कल तुम डिस्टरब्ट है क्या तुम्हारा प्रॉलम सौल हुआ हारली इसके बारे में बात नहीं करना चाहता था और इसके बाद ये दोनों इंटिमेट हो गए हारली को कैली के साथ होना बहुत ही अच्छा लगता है सुबाज जब वो घर पर आता है तो एमबर उस पर बहुत ज़ादा गुस्सा थी कह दिया है कि उम्हाद बर खात है घर बर कुछ प्रॉलम हुआ है उनकी सिस्टर मिस्टी के पास एमबर को थाउजन डॉलर्स मिले थै हारली ने उसे कंफरेंड किया तो मिस्टी कहती है ये पैसे मदर के है वो हम सब को लेकर यहाँ से भाग जाने वाली थी यह बैसे हारली ने उसे ले लिया एमबर कुछ थी कि अब वो लाइसन्स ले सकीगी पर हारली उसे मना कर देता है उसने कहा कि हमें घर के डैक्सेज भरने बढ़ेंगे और यह पैसे वो नहीं दे सकता एमबर इस बात से और भी जादा अपसेट हो गई आज आफटरनून में हारली डारेक्ली कैली से मिलने के लिए पहुच जाता है कैली उसे कहती है कि इस तरीके से तुम कभी भी मुझे मिलने के लिए नहीं आ सकते है मेरा हजबन घर पर हो सकता है हारली दो जॉब्स करता है तो दिन बर उसे भी टाइम नहीं मिल पाता इन दोनों ने मिलकर डिसाइड किया कि रेल रोर्स की हाँ पर दोनों मिलेंगे इसके बाद दोनों विक में एक दिन टाइम फीस करकर मिलने लग गये थे एक राद जब दोनों साथ थे तो इने लगता है शायद इन पर कोई नजर रख रहा है हारली ने जाकर चेक किया तो कोई भी नहीं था नेक्सिन में हारली को फिर से अपनी थेरविस से बात करता देखते है हारली ने कहा कि बच्चों को मारना ठीक होता है हार्ली को उसके फादर मारते थे तो यह बात उसे normal लगती थी तेरबिस ने पूछा थिए तबात अब्सक्राइब ने कभी भी तुमारे सिस्टर को abuse किया था तेरबिस्त विस्टर के साथ भी session हुए थे और उससे उसने बात पहचान ली थी हारली को ये बात पूरी तरी के से जोट लगती है जब वो घर पर आया तो एमबर अपने बॉइफरेंड के साथ घर छोड़ कर जा रही थी जोड़ी एमबर को जादा देखकर रोने लग जाती है हारली ने एमबर को रोखने की कोशिश की पर वो अपने ड्राइवर लाइसनस को लेकर बहुत गुसा थी तो अपने बॉइफरेंड के साथ चली जाती है जोड़ी ने हारली से का तुम्हें एमबर को जानने नहीं देना चाहिए था हारली कहता है मैं तुम्हें प्रॉमिस करता हूँ कि एमबर फिर से वापस आजाएगी उसका बॉइफरेंड उसे छोड़ देगा और फिर से घरी आने वाली है हारली अकेले में जोड़ी से बुछता है इस जाने से पहले एमबर क्या बात कर रही थी जोड़ी ने कहा कि एमबर और मिस्टी दोनों बात कर रही थी उनके बीच में कुछ सिक्रेट था तो उन्हें मुझे सुनने नहीं दिया जोड़ी कहती है सिक्रेट को सेफ रखने के लिए मुझसे अच्छी मिस्टी है हारली उसे बुच्छता है कि उस दिन खून का शर्ट तुम्हें मिला था क्या वो मिस्टी का था जोड़ी ने कहा कि हाँ हारली ने बुच्छा कि वो ब्लड किसका था जोड़ी कहती कि वो डैड़ी का था हारली को लगा था कि उसकी मदर ने जब उसके फादर को मारा तब मिस्टी मौल पर थी इसके बारे में जब वो जोड़ी से बुच्छता है तो जोड़ी ने का यह मिस्टी घर पर थी फादर को मारने के बाद मदर ने मिस्टी को मौल पर छोड़ दिया था मदर फिर जंगल में चलीगी वहाँ पर कुछ खोदने लग गी मुझे लगा था कि उस गड़े में वो फादर को डाल देगी पर उसने मिस्टी का टीशर उस गड़े में डाल दिया कि तुमने मदर को फादर को मारते हो देखा था जोड़ी कहती कि मैं बहुत डर चुकी थी तो अपने रूम में थी हारली अब समझ जाता है कि एक्चौल में उसके फादर को मिस्टी ने मारा था मदर ने सारी चीजों का ब्लेम ले लिया नेकसिन में हम देखते है हारली ने अपने लोयर से बात करकर अपनी मदर से मिलकर मिटिंग अरेंज किये हारली अपनी मदर से बुछता है क्या तूम हम सबसे भाग रहे थी क्या इसी वज़े से तुमने सब कुछ ब्लेम लिया मुझे पता है कि ये सब मिस्टी ने किया है मिस्टी एक माइनर है अगर तुम पुलीस को सब कुछ सच सच पता देती तूसे भी प्रॉलम नहीं आता और तुम भी बाहर होती मदर ने कहा कि इतना सब कुछ सिंपल नहीं था एक्चॉल में मिस्टी मदर को मारना चाती थी और उसके फादर उसके सामने आ गए हारले ने पूछा कि ऐसा क्यों मदर कहती है क्यों कि वो मुझे से जिलस थी अब हमें पता चलता है कि तेरेपी जिस अब्यूस के बार में बात कर रही थी या एक्चॉल में हुआ था इन रियालिटी इनके फादर मिस्टी को अब्यूस करते थे इस अब्यूस के खिलाफ कभी भी मदर कुछ भी बोलती नहीं थी तो इस वज़े से मिस्टी बहुत गुस्सा हो गई थी इसी वज़े से उस दिन वो मदर को मारने वाली थी फादर सामने आ गए और उनकी डेथ हो गई सब बात पता चलने के बाद हरली जब घर पर आया तो एमबर अल्रेडी घर पर आ चुकी थी उसके बॉइफ्रेंट से उसका जगड़ा हुआ था उसने उसे मारा भी था आज हरली डिस्टब था तो रात में आचानक से कैली के घर पर पहुँच जाता है कैली का अजबन घर पर था तो हरली वरो गुस्सा हो जाती है कहती है कि तुम्हारे ले में सब कुछ बरबाद नहीं करने वाली उसके फैमिली को जोड़ नहीं सकती हरली कहता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ पर अगर इनने अपने रिलेशनशिप को कंटिनूर रखना है तो जैसा चल रहा है वैसे ही चलने देना चाहिए हरली ने ये बात मान लिए कुछ दिनों बात हरली से मिलने के लिए एमबर आए वह गयती है मैं फिर से मेरे बॉइफ्रेंड के साथ जा रही हूँ वह सुबा देखता है तो एमबर उसके पास ही सोई हुई थी उसे लगता है कि रात में इनकी बीच में कुछ हुआ इस बात से वह बहुत जादा डिस्टरब हो गया एमबर उसे समालने की कोशिश करती है पर उसे दूर जड़क देता है एमबर इस बात पर गुशा हो गया और कहती है मुझे तुमारे और कैली के बारे में सब कुछ पता है तुम कभी भी उसे पान ही पाओगे जिस तरीके से मिस्टी का घर में अब्यूस हुआ करता था उसी तरीके से बच्पन में एमबर का भी उसके फाइदर अब्यूस करते थे इस बात के बारे में हरली को थोड़ा थोड़ा पता था पर आज ये बात कंफर्म हो गई थी वो अपने थेरेपिस्ट के पास जाकर सब कुछ उसे बता देता है और वो बहुत रोया थेरेपिस्ट ने उसे समझा किन चीजों में तुम्हारी कोई भी गलती नहीं है तुम दोनों बहुत ही छोटे थे किस तरीके से इस इंसिटेंट को तुम्हें डील करना चाहिए इसके बारे में तुम्हें कुछ भी आइड़ा नहीं था एंबर जो भी कर दिया इस सारी सीचुएशन को डील करने का उसका वे है उससे हेल्प की जरूरत है हारली जब घर पर आया तो मिस्टे उससे बात कर दिया कहती कि मैंने तुम्हें और एंबर को सुना उसने बता कि एंबर और में जाता अलग नहीं है वहर में दोनों की सीचुएशन सेम थी हारली उसे कहता कि तुमने जो भी किया इसके बारे में मुझे पता है मिस्टे ने कहा कि तुम्हें बहुत पहले ही फादर को मार दिना चाहिए था हम दोनों को इन सब चीजों से गुजरना नहीं पड़ता ये बात सुनकर हारली को बहुत बुरा लगता है आज वो कैली से मिलने वाला था तो जगा पर पहुँच गया वहाँ वर डारील उसे कैली की डेट बॉड़ी मिलती है उसने आसपास देखा का एमबर के पास उसकी रैफल थी एमबर कहती कि मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मुझे करना क्या चाहिए अगर तुम कैली के साथ होते तो मेरा ख्यार को रखता हारली कैली के पास ही बहुत रोया वो फिर खुद पुलीस स्टेशन में जाकर सरिंडर कर देता है तो उसने कहा कि मैंने ही कैली का मर्डर किया है सारी सिच्चुचन पुलीस को बता दी पुलीस ओफिसर कहते है कि आगर तुमने कैली को मार रहा होता तुम दूर से भी उसे मार सकते थे तुमने क्राइम सीन के पास उल्टी की इसका मदलब है तुमें कर ही नहीं सकते थे तुम खुद चलकर हमारे पास आए ये कैसे पुसिबल है मुझे लगता है कि मर्डर किजी और ने किया है हारली एमबर को बचाना चाता था वो आगे चलकर अच्छे लैप जी सकती है पर हारली अपनी खुद की लाइफ को अच्छा नहीं मानता तो इस वज़े से सारा ब्लेम अपने आप पर ले लेता है पुलिस को उसने बता है कि मुझे इस वज़े से सब मिने किया है अब वो खुदी स्टेटमेंट दे रहा है तो पुलिस कुछ भी कर नहीं पाते है उस पर सारा ब्लेम आ गया है उसे जेर में डाल दिया जाता है तेरवीस को जब इस सब बात पता चली तो उसे वो मिलने के लिए आई उसे बहुत बुरा लगा उसे समझाने की कुशिश करती है तुम अपनी लाइफ को इस तरीके से बरबाद नहीं कर सकते है हारली को लग रहा था कि अब तक उसने जो भी किया इस सब कुछ बहुत गलत किया है घर की सारे सिजुशन उसे पता ही नहीं थी उसे कुछ न कुछ तो करना चाहिए था इस ब्लेम की वज़े से वो खुद को सजा देना चाहता था तो इस वज़े से वो कुछ भी नहीं बोलता जेल में उसे अपनी छोटी सिस्टर जोडी के लेटर्स मिलते रहते है हारली के जेल में जाने के पाथ सब सिस्टर उनके अंकल किया रहने के लिए चली गए वहावरो सेफ थी और एक अच्छा फ्यूचर पास सकती थी हारले अपनी फैमिली के लिए यही जाता था तो जेल में रह जाता है इसे के साथ यह मूवी एंड हो जाती है क्राइम जो करता है उसे सजा तो होनी ही चाहिए पर जो क्राइम देखकर नजर अंदाज कर देता है वो भी दोशी है हमारे साथ अगर कुछ बुरा हो रहा है तो हमें उसके खिलाफ आवाज उठाने चाहिए यह मूवी हमें बात बता कर जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इडिविशन आइकोन दवान में मत भूलेएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमों उगरे साथ तुम ते लिए थैंक्यू